यूट्यूब के अनुसार जूटीश समाधान केंद्र छचिक धनु मकरकुम मीन पांचमा मंगर है पंचम मंगर संतान भाव पर बैठा हुआ है संतान का सुख्ष झीन रहा है संतान को कुशकष्ट दे रहा है पीड़ा दे रहा है उदर विकार हो रहा है आपको उस्मा बढ़ रही है जटरारी भड़ रही है इस प्रकार से प्रेह्म सब्मण्न खटा कि उर जा रहे हैं इस प्रकार सब्सक्राइब आपका ये कारी करा रहा है और राहु देव आपकी ख्राँथी से आपकी ब्रिष्टिक अजानक होने वाली घटना से सावधान लेना क्योंकि मार के इस भाव में चल रहे हैं, रहु थोड़ा सा सावधानी बाहन से रखना है, अन्यत्ता नुक्सान हो सकता है, इस सकता है. और उसके बाद सनी देव की स्थिति क्या है, सनी देव आपकी राशी से तीसरे हैं, बहुत ही अच्छा फ़क देने वाले हैं, तीसरे सनी आपके लिए लक्षमी योग बना रहे हैं, रोग उन सत्मों का विनास कर रहे हैं, और आपकी इक्छा फ़की प्राप्ति करा रहे हैं और मेहनत से आप जो कारी कर रहे हैं उसका प्रतिफल मिलने वाला है इस प्रिकार से आपके जो सनिदेव हैं और आपकी संतान के लिए थोड़ी कष्ट दायक बने हुए हैं तो संतान बाधा आ सकती है उसको तकलीव हो सकती है स्वास्तिगरवड हो सकता है और आपके जो स्टुडेंट हैं पढ़ने निकने वाले का मन नहीं लगा उनको थोड़ी सावधानी से बुद्धी में ध्याद देना चाहिए इस प्रिकार पढ़ाई में थोड़ी से कमजोरी आ जाएगी इस सकता है मन नहीं लगाएग उच्चाठर होगा साथ साथ में बड़े भाई बेहनों का सुख वा सहयोग भी चीन रहे हैं इस प्रिकार से इस सनी देव अच्चाकारी नहीं करा रहे हैं गुरु देव की इस्थिति क्या रहेगी गुरु देव भी आपके तीसरे हैं आपके पत्नी की सदाय आपको बहुत काम किया रही है आप पत्नी की सदाय मांते नहीं वो दे रही हैं सदाय और देगी इस सदाय जिश्चित को ये कैसी सदाय देगी जो आपके लिए भविष्च निर्मान में सायग बनेगा तो पत्नी की सदाएं आप मानने करेंगे और वो सदाएं देंगे और पत्नी का स्वास सहयोग सब अच्छा रहेगा, भरकूर रहेगा देने का आई की गती बढ़ेगी, साथ साथ में एक गुरुदेव आपके भाग बिर्दी में बढ़ाओ बड़े सहायक हैं, इस सकता है होगा, बड़े भाई बेहनों का भरपूर सहयोग मिलेगा, इस प्रकार से आपके गुरुदेव भी अच्छा कारी कराने जा रहे हैं, और आपकी व्रिश्चिक रासी वालों के लिए मंगब का मैंने बताया, साथ साथ में सूरी कहां हैं, सूरी आपकी रासी पर ही हैं, बुद्ध आपकी रासी पर हैं, केतु आपकी रासी पर हैं, ब्रिश्चिक रासी पर तीनों क्रहोने से, आपको जो हैसो, क्रोध की मात्रा में अंकुछ रखे हैं, क्रोध बढ़ेगा, क्योंको सूरी और केतु दोनों बैठे हुए हैं, के जौप में उनके लिए पदूनती है उसकती है प्रसंस नहीं पनेंगे आप प्रसासनिक छेत्र में बहुत बड़ा बदलाव आएगा और उसमें संसान में कुछ थोड़ा सा भारत वर्स में एक नए अध्या जूड़ सकता है जंदर्देव की इस्टि क्या रहेगी जंदर्देव जो है तो आपके जो तो प्रथम दिन जो है तो छे तारिक को ब्रिश्टिक रासी बालों के लिए औहां रहेंगे जंदर्देव रहेंगे अ तो कर्क रासी में रहने से क्या होगा? ब्रिश्चिक, धनू, मकर, कुंव, मीन, मेग, ब्लेक, मितुन, उर कर्क नो में भाग ब्रधिश्चे यानि छे तारीक को सुभ समाचार मिलने वादा है, जिसमें भाग के बद्धी होगी, और विवाय का समाचार मिले, संबंद्ध तैव हो जाएं समाचार, कोई भी अच्छा समाचार मिलेगा, इस प्रकार छे तारीक बहुत हुची है। शाथ और आठ तारीक को दसमें कर्म इप्षितम यानि कर्म छेत्म में प्रगती होगी, पिता का स्वास्त चरहेगा, सुभावत चरहेगा, सहयोग मिलेगा। और एकाद से सर्व लावं, आठ और नो तारीक को, नो दस तारीक को सप्रकार से लाव कर समाचार आपको मिलेगा, चार ओर से लाव होगा। ब्लाद से हानी रेव चर्व, ग्यारा और बारा तारीक को हानी कसर है, अच्छा दिन नहीं है, उस दिन कुछ परिशानी हो सकती है, दुख्सान हो सकता है। मिला जुदा यह सप्ता है, ब्रिश्चिक रासी वादों के लिए रहेगा, मंदल काम नहीं करता हूँ, आपका सप्ता है, अच्छा बीते हर समस्या का समधान, वो भी घर बैठे बैठे, हम करेंगे आपकी हर समस्या का समधान, लव प्रॉब्लम हो या प्रेकर प्रॉब्ल या पाना चाहते हैं चुटकार अपनी सौसर से, इन सब समस्या का समधान है हमारे पास, आए संपर कीचे, जोतिश्य ग्यानी, बिशार शर्माजी से, अधिचान का रिखली विजिट करें हमारा यूडियूब चैनल, जोतिश्य ग्यानी, और संपर करें, हमारा